तो देखो यार, अब हम आ चुके हैं एक और नए रेस के साथ। और ये देखो यार, ये रेस कुछ ऐसा दिखता है, लेकिन अगर तो तुम्हें लगता है कि ये रेस बहुत आसान है ना, तो पिछली बार की तरह फिर से तुम्हारा भाई भ्रम टूटने वाला है, तो अंत तक ज़रूर देखना। और आज भी हमारे रेस में SHINChan, कलुआ और वो नोबिता तीनों हैं। और भाई आज सुपर कार्स की लाइन भी बहुत बड़ी है। ये देखो यार कितने सारी सुपर कार्स हैं। ये देखो भाई, भाई ये लाइन ख़त्म ही नहीं हो रही। अराउंड अराउंड पचास से भी ज़्यादा मुझे लगता है सुपर कार्स होंगी ये। और ये रहे हमारे प्लेयर्स नोबिता और टिंगू SHINChan, जो कि पिछली बार हार गया था। अबे तूने गन क्यों बाहर निकाली, अबे गन अंदर रख। ओ शाहिद भाई, मैं पिछली बार हारा था लेकिन इस बार नहीं हारूंगा, इस बार मैं जीतूंगा। ये कलुआ हारेगा समझे, और इस कलुए से तो मुझे बदला भी लेना है। और ओ SHONJ भाई बस बहुत हो गया, इस बार मैं ही रेस शुरू करूंगा। नहीं ओए नोबिता को करने दे, नहीं ये चश्मे से बैटरी नहीं करेगा, मैं ही रेस शुरू करूंगा और नहीं कलुआ करेगा। नहीं इस बार तो रेस स्टार्ट मैं ही करूंगा, हर बार तुझे या फिर ये नोबिता शुरू करता है। SHONJ भाई मैं ही करूंगा, बस मैं शुरू करने लगा हूँ। अच्छा चल ठीक है भाई, तू ही कर ले इस बार रेस को स्टार्ट। कौन सी कार लेगा? चलो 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 देखें कौन सी कार ले रहे हैं हमारे कलुआ भाई। वाह काफ़ी ज़्यादा है भाई, डैशिंग कार लिए है यार, क्या बात है। इसका आगे कौन सा है पीछे कौन सा कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी चलो कोई बात नहीं। तो चलो जी कलुआ चल पड़ा है रेस को कंप्लीट करने के लिए। देखते हैं कि क्या वो इस रेस को कंप्लीट कर पाता है या फिर हार जाता है। बहुत अच्छे से चल रहे हैं। ये क्या थोड़ा सा, अरे नहीं नहीं, कंट्रोल कंट्रोल। अब तक का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, बहुत ही आसान लग रहा है यहाँ पर। तो स्पीड में कार चलाते हुए काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट लग रहे हैं। क्या ये इस रेस को कंप्लीट कर पाएंगे देखते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा एज है, यहाँ पर इन्हें संभालना होगा। कार की स्पीड भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये सुपर कार है, तो इन्हें थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा। लेकिन असल प्रॉब्लम्स तो बाद में आएंगी चढ़ाई पर, क्योंकि तब चढ़ाई बिल्कुल सीधी हो जाएगी और तब ये देखना होगा कि क्या वो इस कार को बैलेंस कर पाते हैं या नहीं। कलुए तू तो अभी से ही परेशान हो गया बे, तू तो अभी से ही कंट्रोल नहीं कर पा रहा। जैसा कि आप सभी लोग देख ही पा रहे हैं कि कार की स्पीड थोड़ी सी कम हो गई है, क्योंकि भाई साहब नहीं नहीं नहीं, करो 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 करो, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, रुक जाओ। बहुत ही मुश्किल से बचती हुई। और ये क्या, ये क्या प्लेन का शेडो, अच्छा अच्छा अब स्पीड बहुत ही कम हो चुकी है और कलुआ के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है आगे चढ़ते रहना। लेकिन अभी तो इन्होंने सिर्फ 40% ही पार किया है, अभी तो बहुत सारा कंप्लीट करना है। कहीं ये गिर ना जाएं, सीधा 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 करना होगा। कोशिश कर रहे हैं, जी हाँ कार हो गई सीधी। बहुत मुश्किल हो रही है कार को चलाना, लगता है इन्होंने गलत कार चूज़ कर ली, इन्हें थोड़ी स्पीड वाली थोड़ी पावरफुल कार चूज़ करनी चाहिए थी। खैर कोई नहीं, अब तो इन्हें इसी से कंटिन्यू करने की कोशिश करनी होगी। बस देखना ये है कि ये कहाँ तक पहुँच पाते हैं। नहीं नहीं, बहुत मुश्किल हो गई है, यकीन नहीं आ रहा कि ये एक सुपर कार है जो कि इतना स्लो चल रही है। और कलुआ के लिए भी मुश्किल होता जा रहा है, साइड से बहुत मुश्किल से बचे हैं। सीधी चढ़ाई है, कितनी ज़्यादा हाइट है देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पर प्लेन चल रहा है, वो बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। क्या साइड से नीचे गिर जाएंगे, लेकिन नहीं, ओ नो, अब तो कार नहीं चल रही, बूस्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन क्या ही ये बूस्टर से नीचे गिर ना जाएं क्योंकि एजेस बहुत छोटे हैं। और वही हुआ, नीचे गिर गया कलुआ। बिल्कुल एंड पॉइंट पर पहुंच चुके थे लेकिन फिर से नीचे गिर चुके हैं। कलुआ की पहली लाइफलाइन खत्म हो गई। अरे वाह क्या बात है, कलुआ हार गया, अब मेरी बारी है, मैं देखना कलुए। ओ टिंगू हट हट हट, अब देखना मैं कैसे जीतता हूँ। यार बहुत मज़ा आया, कलुआ हार गया। देखते रहो दोस्तों, अब तुम मुझे देखना कैसे रेस को मैं करता हूँ। नीली सी कार में काला सा टी शर्ट पहनकर मैं चला रेस को जीतने। यस, और मैं ही जीतूंगा। तो अब यहाँ पर आ चुके हैं टिंगू SHINChan, देखते हैं कि क्या वो इस रेस को कंप्लीट कर पाता है कि नहीं। काफ़ी ज़्यादा ये भी कॉन्फिडेंट में लग रहे हैं, बिल्कुल कलुए की तरह ये भी स्टार्टिंग में स्पीड में चल रहे हैं। और ये क्या, ये तो भाई साहब यहीं पर गिरते गिरते बचे हैं। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रही है इनके लिए तो अभी ही, लेकिन ये अपनी ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से इतनी मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। ये भी वहीं पर टकराए जहां पर कलुआ टकराया था, लेकिन क्या बात है, इन्होंने तो अभी ही बूस्टर का इस्तेमाल कर लिया है। लेकिन देखना ये होगा कि क्या ऊंचाई पर जाने के बाद इनकी कार अच्छे से परफॉर्म करेगी कि नहीं। अभी तक तो बहुत अच्छा मामला चल रहा है। टिंगू SHINChan बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। ओए टिंगू SHINChan किसे बोला, मास्टर SHINChan बोलो, सर SHINChan बोलो, समझे? अबे ओ चुप कर, मास्टर SHINChan. टिंगू कहीं के ज़्यादा बकवास मत कर, चुपचाप रेस पे ध्यान दे। बहुत बदतमीज हो गया है तू, समझे? SHONJ भाई समझा लो इसे।
और इन्होंने रेस को 40 परसेंट तक कंप्लीट कर लिया है। कार भी बहुत अच्छे से चल रही है, लगता है इन्होंने थोड़ी सी पावर वाली कार चुनी है, लेकिन नहीं, हम गलत थे, कार पावर वाली नहीं है और इनको भी तकलीफ हो रही है फिर से चढ़ाई करने में, चढ़ाई करने में। और ये क्या बच गए। अब देखना ये होगा कि क्या ये और आगे जा पाते हैं। कार बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है, बूस्टर का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। नहीं नहीं नहीं, कार तो भाई आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, बच गए बच गए, बहुत मुश्किल से बचे हैं। फिफ्टी परसेंट तक पार कर लिया है। ओ नहीं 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 नहीं, रुको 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 रुको, बच गए बच गए बच गए। बूस्टर का फिर से इस्तेमाल किया है, लेकिन कब तक नहीं। आखिरकार SHINChan टिंगू भी नीचे गिरता हुआ, वो भी इस रेस को पहली रन में कंप्लीट नहीं कर पाया, उसके भी पहली लाइफलाइन खत्म होती है। तो अब बारी है हमारे डोरेमोन के गैजेट्स पर पलने वाले नोबिता भाई की। चलो देखते हैं नोबिता कौन सी कार को चूज करता है। ये क्या तो कार में बैठ भी गया, लेकिन नहीं, ये तो कार से निकल भी गया। लगता है भाई इनके दिमाग में कुछ और ही चल रहा है क्या, ये तो समझना होगा कौन सी कार चूज करते हैं ये। और ये रेड वाली कार इन्होंने पसंद की है। जैसा कि हमें याद है दोस्तों कि पिछली बार भी इन्होंने यही कार पसंद की थी। पिछले रेस में भी इन्होंने ऐसी ही कार से रेस को स्टार्टिंग किया था और बाद में रास्ते में कार चेंज कर ली थी। तो क्या यहाँ भी वो कुछ ऐसा ही करेंगे, देखने वाली बात होगी। लेकिन क्या बात है, ये भी स्टार्टिंग में कॉन्फिडेंट चल रहे हैं, स्पीड में चल रहे हैं, लेकिन ये रेस दोस्तों इतने ज़्यादा आसान नहीं है। हमारे बाकी के प्लेयर्स भी ऐसे ही स्टार्ट किया था, लेकिन आगे जाकर उन्हें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था। लेकिन क्या बात है, जिस पॉइंट पर SHINChan और वो कलुआ दोनों टकराए थे, वो यहाँ पर नहीं टकराए, अच्छे से आगे निकल गए। तो क्या यही है हमारे विजेता, देखने की बात होगी। खैर फिलहाल तो इनका परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा चल रहा है। ओ, कोई नहीं जीतेगा ये ये चश्मिश बैटरी के बस की तो ही नहीं है बिल्कुल भी कि रेस जीत जाए। हाँ रेस तो मैं ही जीतूंगा, बस जल्दी से मेरा नंबर आ जाए, देखते रहना तुम लोग, मैं ही रेस जीतूंगा। चुप कर, ज़्यादा बकवास मत कर बे टिंकू, तू क्या घंटा रेस जीतेगा? अगली बारी मेरी है, मैं ही रेस जीतूंगा। अबे रुक जाओ बे, रुक जाओ, पहले नोबिता को तो कंप्लीट कर लेने दो अपनी पारी, फिर बाद में लड़ लेना कि कौन जीतेगा। साले आगे तक तो पहुंच नहीं हुआ, बस सब लड़ रहे हैं कि हम जीतेंगे हम जीतेंगे। यहाँ पर बूस्टर का इस्तेमाल करते हुए गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, क्या ये यहाँ से नीचे गिर जाएंगे? देखने वाला बात होगी। स्पीड को थोड़ा सा कम करना होगा, नीचे जा रहे हैं, साइड में जा रहे हैं, रोकना होगा। बूस्टर इस्तेमाल किया है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, क्या बात है, परफॉर्मेंस तो सही चल रही है अब तक की। ठीक है ठीक है, कार काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं हम आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, नीचे की तरफ गिरती जा रही है, कार स्लाइड हो रही है और क्या रोक पाएंगे? बूस्टर का इस्तेमाल किया है रोकने के लिए कार को, क्या बात है।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे, इन्होंने अब तक कंट्रोल किया हुआ है, बस ये लास्ट लैप तक रह गया है। ओ बहुत ही मुश्किल से गिरते हुए बचे हैं, लेकिन कार कंट्रोल नहीं हो रही है, नीचे की तरफ जाती जा रही है। क्या ये रोक पाएंगे? ओ नहीं नहीं, बहुत कोशिश करने के बावजूद भी आखिरकार फेल हो गए। नोबिता भी, उनकी कार भी नीचे गिर गई और इसी के साथ नोबिता का भी पहला लाइफलाइन खत्म होता है। क्या बात है नोबिता भाई, तुम भी हार गए। चलो अब फिर से मेरी बारी आ गई, देखना अब मैं जीत के पक्का रहूंगा। कार अच्छी सी चूज करूंगा क्योंकि ये रेस बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है और ऊपर जाते ही और भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है। वो देखो सीधी चढ़ाई है, इसीलिए मैं पावरफुल कार लूँगा, ये वाली। यस। ए, कलवे, ये कार लेकर तू बहुत बड़ी गलती कर रहा है क्योंकि कार बहुत बड़ी है, देखना तू हारेगा फिर से। चुप कर बे मनहूस, साला अभी से ही बकवास कर रहा है। ओ बच गया बच गया। तो भाई साहब फिर से आ गए हैं अपने, ओ गोलियां मत चलाइए फ्रैंकलिन जी, बहुत मुश्किल से बचे हैं बिल्कुल साइड में। देखना ये होगा कि क्या इस बार ये इस रेस को कंप्लीट कर पाएंगे कि नहीं, क्योंकि पिछली बार इनका परफॉर्मेंस दोस्तों सही था लेकिन बिल्कुल एंड पे जाके हार गए थे ये। इस बार इन्होंने दूसरी कार ली है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, फिर से उसी पॉइंट पर आकर टकराए और फिर से उसी पॉइंट पर रुक गए थे ये। लेकिन ये कार काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, तो देखना ये होगा कि क्या इनका प्रेडिक्शन काम आता है, क्या इन्होंने जो सोचा है कि ये इस कार से अपनी रेस को कंप्लीट कर पाएंगे वो सच होता है या फिर ये फिर से हार जाते हैं, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन दोस्तों मैं आप सबको बता दूं कि इस रेस में सभी प्लेयर्स के पास सिर्फ और सिर्फ तीन लाइफलाइंस, यानी कि ये हमारे फ्रैंकलिन की दूसरी लाइफलाइन है। देखते हैं कि हमारे कलुआ महाराज इस लाइफलाइन का कैसे इस्तेमाल कर पाते हैं और क्या ये इस रेस को जीत पाते हैं या फिर फिर से SHINChan और नोबिता की बारी आएगी। लेकिन दोस्तों जहां तक अब तक मैं देख रहा हूं इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है और ये चल भी बहुत अच्छे रहे हैं। लेकिन ये क्या, इनकी गाड़ी टेढ़ी हो रही है और नहीं नहीं नहीं, लगता है इनको नज़र लग गई और ये फिर से नीचे गिर गया। कोशिश कर किया था इन्होंने बूस्टर से इस्तेमाल करके ऊपर चढ़ने की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। और इसी के साथ कलुए ने अपनी दूसरी लाइफलाइन भी वेस्ट कर दी। अरे वाह, मैं बहुत खुश हूँ, मेरी फिर से बारी आ गई। लेकिन नहीं, मुझे कार अच्छे से पसंद करनी होगी, बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के। उस कलुआ की जैसी गलती मैं नहीं करूँगा। नहीं नहीं, मैं इस कार में नहीं बैठूंगा, ये कार तो मैंने गलती से चूज़ कर ली। मैं किस कार में बैठूं? थोड़ी सी पावरफुल और स्टेबल कार में बैठूंगा। हाँ ये कार ठीक है। ओह ये कार तो बिल्कुल एंड में खड़ी है, लास्ट में। हे भगवान जल्दी करो वरना यहाँ से गिर ना जाऊँ मैं।
तो SHINChan फिर से चल पड़ा है अपनी दूसरी लाइफ लाइन को यूज़ करने के लिए, और क्या देखते हैं कि वो इस रेस को जीत पाता है या फिर वो भी कलुआ फ्रैंकलिन की तरह नीचे गिर जाता है। ओ कमेंटेटर भाई, ऐसे कुछ नहीं होने वाला है, मैं अब रेस जीत के रहूँगा और मुझे ना उस कलुए के साथ कंपेयर मत करो, समझे? मैं उस कलुए से बहुत ज़्यादा अच्छा प्लेयर हूँ। SHONJ भाई ज़रा बताओ इसे। हाँ हाँ बहुत अच्छा प्लेयर है तू, पिछले तीन बार से हारता ही जा रहा है। बस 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 SHONJ भाई ज़्यादा मत बोलो। पिछला रेस तो मैं हारा नहीं था, पिछला रेस तो मेरे साथ चीटिंग हुई थी। हाँ बाकी के दो रेसों में मैं थोड़ा सा गलती से हार गया था। वाह वाह वाह, अपनी खामियों को छुपाते हुए, लेकिन हम सब जानते हैं दोस्तों कि ये रेस हारे थे। इनका परफॉर्मेंस पिछले तीन रेसों से काफ़ी ज़्यादा ख़राब रहा है, लेकिन देखते हैं कि क्या ये फिर से इस रेस में फॉर्म में वापस आ पाते हैं या फिर इस रेस में भी इन्हें हार का मुंह देखना पड़ेगा। जैसा कि मैं दोस्तों देख पा रहा हूं कि इनका परफॉर्मेंस अभी तक तो ठीक है, लेकिन ये तो वही पॉइंट है जहां पर सभी प्लेयर्स अच्छा ही परफॉर्म करते हैं, लेकिन प्रॉब्लम तो अब शुरू होंगी और शुरू हो चुकी हैं। अभी से ही इन्हें बूस्टर लगाना पड़ रहा है और ये क्या बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टीज हो रही हैं इन्हें, इनकी गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है। तो क्या फिर से ये गिर जाएंगे? नहीं नहीं, बिल्कुल एज पर पहुंचे हैं और ये क्या, अपनी कार को कंट्रोल नहीं कर पाए और फिर से इन्होंने अपनी दूसरी लाइफलाइन भी गंवा दी है। कोशिश कर रहे हैं फिर से चढ़ने की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। शायद ये जंप करके सीधा वहाँ पर जाने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, मैं यहाँ से जंप कर जाऊँगा, सीधा फिनिश लाइन पर पहुँचूँगा। जैसे कलवी ने रेस कंप्लीट की थी, मैं भी वैसे ही कर लूँगा। बस बस रेस कंप्लीट हो जाएगी बस। अरे नहीं नहीं, ये क्या हो गया? अरे नहीं, मैं तो भटक गया, टेढ़ा हो गया। तो इसी के साथ टिंगू SHINChan का भाई दिमाग और ट्रिक खेलने की कोशिश की, वो आइडिया भी बिल्कुल फेल हो गया और टिंगू अपना दूसरी लाइफलाइन को गंवा चुका है। बस बहुत हो गया, बहुत टिंगू बोल रहा है तू, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, कुटाई कर दूंगा तेरी, समझे? तो चलिए अब चलते हैं, अब है हमारे नोबिता जी की बारी। तो देखते हैं कि नोबिता क्या कर पाता है। अब बारी है हमारे चश्मिश नोबिता जी की, देखते हैं कि क्या वो इस रेस को कंप्लीट कर पाते हैं कि नहीं। लेकिन फिलहाल तो एक कार चूज कर रहे हैं और ये क्या, एक कार के ऊपर दूसरी कार। नोबिता जी कहीं आपको ये कार तो नहीं चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, इन्हें ये कार नहीं चाहिए। कौन सी कार चूज करते हैं ये देखने वाली बात है। और ओ, फालतू में कार को ना तोड़ा जाए वरना इसके पैसे भी देने पड़ेंगे। और क्या बात है, जिस कार को लात मारी आखिरकार ये उसी कार में बैठ गए। और जैसा कि मैं देख पा रहा हूं दोस्तों कि ये एक रेसर कार है, यानी कि इसके अंदर पावर बहुत ज़्यादा है। तो क्या नोबिता की ये चॉइस उसे रेस जिताएगी? क्या नोबिता दोस्तों वो रेस जीत पाएगा और अपनी पहली जीत दर्ज कर पाएंगे इस रेस में? देखने वाली बात होगी।
और फिर से बाकी प्लेयर्स की तरह और अपनी पिछली बारी की तरह ये फिर से अच्छे से परफॉर्म करते हुए, लेकिन ये फेस तो दोस्तों सब अच्छे से परफॉर्म ही करते हैं। लेकिन देखने वाली बात ये होगी, लेकिन नोबिता जी क्या आप डोरेमोन का कोई गैजेट लेकर आए हैं? नहीं तो लेकर आना चाहिए था ना, क्योंकि आप तो बैटरी महाराज तभी जीतेंगे जब नोबिता, जब डोरेमोन का कोई गैजेट हो आपके पास, अदरवाइज़ तो आपके जीतने के चांसेस ना के बराबर हैं। वेल सर दोस्तों इस रेस में कौन सी डोरेमोन का गैजेट यूज़ होता ना यार, ये मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, कौन सा गैजेट डोरेमोन का यूज़ होता है इस रेस को जीतने के लिए। अगर नोबिता इस रेस को जीतने के लिए कोई गैजेट मांगता डोरेमोन से तो कौन सा मांगता? हाँ बैम्बू कॉप्टर नहीं नहीं बैम्बू कॉप्टर तो सीधा उड़ के जाने के लिए यूज़ होता है। वेल, दोस्तों आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। लेकिन यहाँ पर नोबिता की मुश्किलें थोड़ी सी बढ़ती हुई क्योंकि कार आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है बूस्टर्स का इस्तेमाल करते हुए, लेकिन यहाँ पर इनकी मुश्किलें बढ़ रही हैं, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही है इन्हें आगे जाने में, क्योंकि दोस्तों भले इन्होंने ये रेस कार को यूज़ किया है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये रेस कार काफ़ी ज़्यादा स्पीडी है, लेकिन कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल, क्योंकि ये रेस कार काफ़ी ज़्यादा हल्की भी है। स्पीड तो है इसमें लेकिन वज़न नहीं है, जिसकी वजह से ये कार को रुकना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन नोबिता जी आगे हो चुके हैं, देखते हैं कि क्या वो ये कीर्तिमान हासिल कर पाएंगे, क्या वो इस रेस को जीत पाते हैं कि नहीं। बिल्कुल साइड पे पहुंच गए हैं लेकिन बच गए, क्या बात है। तो चलो जी, नोबिता ने फिर से अपनी इंटेलिजेंस को दिखाया है और उसने कार को वापस करके यहाँ पर बाइक मंगा ली है। लेकिन देखते हैं कि क्या इनकी ये स्ट्रैटेजी काम आती है और ये इस रेस को कंप्लीट कर पाते हैं या फिर इनकी ये स्ट्रैटेजी भी फेल हो जाती है। लेकिन जैसा कि हम दोस्तों देख पा रहे हैं कि अब तक तो ये अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इनकी बाइक बहुत शानदार चल रही है और शायद से कि ये रेस को जीत जाएंगे, लेकिन नहीं, यहाँ फिर से इनके बाइक की भी स्पीड कम होती जा रही है। और जैसा कि इन प्लेयर्स का परफॉर्मेंस रहा है, मैं एक बात एज अ कमेंटेटर कह सकता हूं कि ये लोग इस रेस को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। इन तीनों की बात हो रही है, कलुआ, नोबिता और टिंगू, तीनों में से कोई भी आज इस रेस को नहीं जीतेगा और तीनों अपने पैसे गंवाने वाले हैं। लेकिन ये क्या, नोबिता नहीं, नहीं, ओ यस, मुझे गलत साबित करते हुए, क्या बात है, नोबिता ने मुझे गलत साबित कर दिया और ये क्या छुतेगिरी कर रहा है। क्या बात है यार दोस्तों, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि नोबिता नोबिता ने आखिरकार भाई इस रेस को कंप्लीट कर लिया है, लेकिन कैसे? वाकई में नोबिता के अंदर भले ही भाई उतना ज़्यादा ये पावरफुल ना हो, लेकिन इसके अंदर दिमाग बहुत ज़्यादा है, ये बात तो हमें माननी पड़ेगी। जो चीज़ SHINChan और कलुआ नहीं सोच पाए वो नोबिता ने सोच लिया और बाइक से आधी कार से और आधी रेस बाइक से कंप्लीट करके आखिरकार ये रेस नोबिता ने कंप्लीट कर ही ली। तो नोबिता के लिए एक बार तालियां ज़रूर हो जाएं। और ये देखो यार, वो कहीं दूर नीचे खड़े होंगे जहां पर भाई छोटे छोटे दिख रहे हैं कलुआ और SHINChan, वो तो बेचारे वहीं पर रह गए, लेकिन नोबिता ने रेस को कंप्लीट कर लिया है। एक बार नोबिता के लिए लाइक तो बनता ही है। नोबिता नोबिता, और ये सब नोबिता ने किया है डोरेमोन के गैजेट के बगैर। तो नोबिता जी जल्द ही हम आपको आपका प्राइज मनी ला कर देते हैं, बस आप वेट कीजिए। तो ये देखो भाइयों यार, इतनी सारी सुपर कार्स, ये देखो इसमें लैम्बोर्गिनी सियान भी है। ओ आराम से नोबिता भाई नीचे मत गिर जाना यार, तुझे इतनी सारी प्राइस मिलने वाला है। ये देखो यार ढेर सारी सुपर कार्स एक से एक बढ़ के हैं यार, क्या बात है, क्या शानदार सुपर कार्स हैं भाई साहब। यहाँ पे लास्ट में भाई दो लैम्बोर्गिनी सियान भी खड़े हुए हैं भाई, अलग अलग मॉडल्स के, क्या बात है। और इतना ही नहीं, इधर देखो भाई ये इतने सारे gold trays, oh my God भाई ये गोल्ड ट्रेज भी खत्म होने का नाम नहीं ले रहे हैं। मैं पक्का कह सकता हूं कि 100 से अराउंड तो होंगे भाई ये गोल्ड ट्रेज, और 50 से भी ज़्यादा ये सुपर कार्स। क्या बात है भाई साहब, वो नोबिता तो भाई सच में इसने तो बाजी मार ली भाई, 100 सुनार की एक लोहार की वाली बात हो गई है। फ्रैंकलिन और उस SHINChan ने भाई इतनी सारी रेसें जीती, लेकिन भाई नोबिता ने सिर्फ एक रेस जीती, और मुझे लगता है कि भाई ये SHINChan और फ्रैंकलिन से भी ज़्यादा प्राइज ये जीत चुका है। क्या बात है यार। अरे हाँ, कहना तो पड़ेगा SHONJ भाई, आपने कुछ ज़्यादा ही दे दिया इस बैटरी छाप को, इसको इतना मत दीजिए, ये इसके लायक भी नहीं है। हाँ पक्का इसने डोरेमोन को कोई गैजेट यूज़ किया हुआ है तभी ये इस रेस को जीत पाया। और हाँ इसने तो चीटिंग भी की, इसने तो मिड रास्ते में बाइक ले ली जबकि इसने कार से स्टार्ट किया था। अबे SHINChan यार, तू हर चीज़ में ही टोका टाकी करता है, बेचारा जीत गया है ये रेस। और हाँ ये इसकी समझदारी थी कि इसने भाई कार आधे रास्ते में चेंज करके बाइक ले ली, समझा, इसलिए रेस का विनर यही है। बस अब ज़्यादा बकवास नहीं, बस यही विनर है, मतलब यही विनर है। ठीक है SHONJ भाई, मुझे भी कोई आपत्ति नहीं है, नोबिता भाई जीत गए, कोई बात नहीं, मुझे खुशी है। और उससे भी ज़्यादा खुशी इस बात की है कि ये टिंगू SHINChan हार गया, क्या बात है, बहुत खुश हूँ मैं तो।
इस टिंकू के हारने पे नोबिता भाई कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने तो ढेर सारी सुपर कार जीत ली, लेकिन ये तो बताओ आपकी फेवरेट कौन सी है? मेरी फेवरेट ये वाली है। क्या बात है, लैम्बोर्गिनी सियान वाकई में बहुत अच्छी कार है ये, लेकिन थोड़ा धीरे चलाओ, नीचे मत गिर जाना। अरे मुझे आराम से, मुझे क्यों मार दोगे क्या? सॉरी सॉरी, गलती से हो गया। कोई बात नहीं। लेकिन भाई तुम लोग देखो यार कितना सारा प्राइज मिला है नोबिता को यार, कितनी सारी सुपर कार्स हैं। मतलब एक बार में तो भाई इन्हें काउंट करना भी इन सुपर कार्स को भाई मुश्किल है। वो नोबिता भाई पूरे टशन में भाई सुपर कार्स के ऊपर खड़ा हो गया है। और सुपर कार्स से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाई साहब ये गोल्ड ट्रेस। और ये क्या नोबिता भाई नीचे, चलो फिर से चलो वहीं पे। भाई सच में नोबिता तो लॉस सैंटोस का सबसे अमीर बंदों में से एक बन चुका है। I guess कि ये कलुए से भी ज़्यादा अमीर बन चुका है ना कलुए? हाँ SHONJ भाई कह सकते हो कि नोबिता भाई तो मुझसे भी अमीर हो चुके हैं, लेकिन मेरी ढेर सारी इन्वेस्टमेंट्स भी हैं तो मैं अमीर हूँ अभी भी। तो चलो भाई आज के इस वीडियो में बस इतना ही। नोबिता ने भाई अपनी पहली जीत दर्ज कर ली है इन स्टंट रेसों में, और वो भी बहुत ज़्यादा तगड़ी भाई, ऐसी स्टंट रेस जो कि SHINChan और कलुआ भी पूरा नहीं कर पा रहे थे, उससे नोबिता ने कंप्लीट कर लिया। और भाई ढेर सारी सुपर कार्स और इतना सारा गोल्ड जीत लिया है। तो भाई इसी बात पे वीडियो पे एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। और क्या बात है नोबिता भाई, कार्स को टेस्ट कर रहे हैं, करो करो, क्या बात है, बहुत क्यूट लग रहे हो भाई कार चलाते समय। करो करो इन कार्स को टेस्ट करो। हम चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then subscribe the channel to stay connected. क्या बात है नोबिता भाई।